तो जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बोला था कि इन दिनों मैं आप सबके कमेंट को पिक कर रहा हूं, जिसमें आप लोग काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछते हो और जिनके आंसर मैं अपनी इन वीडियोस के अंदर दे देता हूं। तो अगर आप लोग भी कोई क्वेश्चन मुझसे पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे क्लियर कर दूंगा। और आज के हमारी इस वीडियो में हम जिस बंदे का कॉमेंट पिक कर रहे हैं उनका नाम है रामपाल शर्मा और इन्होंने पूछा है कि अगर Ultimate Sacrifice एपिसोड में बेन की मदद Azmuth ना करता तो उसके बाद क्या होता। तो ये क्वेश्चन मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो शुरू करते हैं। जैसा कि Ultimate Sacrifice एपिसोड में हमें देखने को मिला था कि अल्टीमेट्रिक्स में एक फॉल्ट के कारण बेन जो है अल्टीमेट्रिक्स में जाके फंस जाता है, क्योंकि अल्टीमेट्रिक्स ओमनिट्रिक्स की तरह से पूरी तरह से तैयार नहीं थी, जिसकी वजह से बेन जो है अल्टीमेट्रिक्स में जाके फंस गया था। और उस एपिसोड में हमें देखने को मिला कि बेन जो है जितने भी अल्टीमेट एलियंस में ट्रांसफॉर्म हुआ था वो सारे के सारे अल्टीमेट एलियंस जो है जिंदा हो गए थे, यानी कि उनकी एक अलग से पर्सनैलिटी बन गई थी अल्टीमेट्रिक्स में। और अल्टीमेट्रिक्स में वो जितनी भी पर्सनैलिटी थी वो बेन को खत्म करके अल्टीमेट्रिक्स से बाहर निकलना चाहते थे, क्योंकि उनको लगता था कि बेन ही वो रीजन है जिसकी वजह से वो सब अल्टीमेट्रिक्स में फंसे हुए हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। बेन को तो इस बारे में पहले से पता ही नहीं था कि अल्टीमेट्रिक्स जो है खुद की अलग से पर्सनैलिटीज बनाई जा रही है। जितने भी अल्टीमेट एलियंस का बेन यूज करता है उनकी अपने आप अल्टीमेट्रिक्स में पर्सनैलिटी बन रही है और वो अल्टीमेट्रिक्स में फंसे हुए हैं। लेकिन जब बेन जो है अल्टीमेट्रिक्स के अंदर जाता है तब उसे ये बात पता लग जाती है और बेन को इस बात का काफी ज्यादा बुरा लगता है। अब जैसा कि वो पर्सनैलिटी बेन को खत्म करके अल्टीमेट्रिक्स से बाहर निकलना चाहती थी, और जब बेन को ये बात पता लगी तो बेन इस बात को मान गया और वो अपनी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गया। जिसके बाद हमें देखने को मिलता है कि अल्टीमेट एलियंस बेन को जो है एक फायर में जंप करने के लिए बोलते हैं, जिसके बाद बेन जो है उस फायर में जंप करता है और तुरंत ही बेन जो है अल्टीमेट्रिक्स से बाहर आ जाता है और हमें देखने को मिलता है कि वो सारे एलियंस भी आजाद हो जाते हैं। और बेन जो है अल्टीमेट्रिक्स से उस टाइम इसलिए बाहर आ पाया था क्योंकि वहां पे Azmuth ने अल्टीमेट्रिक्स को ठीक कर दिया था, जिसके बाद वो अल्टीमेट एलियंस और बेन जो है अल्टीमेट्रिक्स से बाहर निकल आए थे। लेकिन अगर Azmuth अल्टीमेट्रिक्स को उस टाइम पे ठीक नहीं करता तो बेन के साथ क्या होता और बाकी सारे एलियंस क्या अल्टीमेट्रिक्स से बाहर निकल पाते या नहीं। तो इसका सिंपल सा आंसर मैं आप लोग को बता देता हूं कि गाइस अल्टीमेट्रिक्स के अंदर जो बेन ने Ultimate Sacrifice किया था खुद का, उसकी वजह से वो सारे के सारे अल्टीमेट एलियंस जो है वो अल्टीमेट्रिक्स से बाहर आ गए थे। लेकिन अगर Azmuth अल्टीमेट्रिक्स को उस टाइम पे ठीक ना करता तो वहां पे बेन की जो है डेथ भी हो सकती थी, यानी कि बेन वहां पे मर भी सकता था, क्योंकि एक फायर के अंदर कूदने के बाद बेन का वहां पे बचना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता। लेकिन Azmuth ने वहां पे बेन की मदद की और उसे अल्टीमेट्रिक्स से बाहर निकाल लिया था। तो गाइस अगर Azmuth बेन की इस एपिसोड में मदद ना करता तो यहाँ पे बेन के साथ काफी ज्यादा बुरा हो सकता था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आपके इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि अगर Azmuth Ultimate Sacrifice वाले एपिसोड में बेन की मदद ना करता तो बेन के साथ क्या होता। अब गाइस इस एपिसोड से रिलेटिव एक फैक्ट मैं आपको बता देता हूं कि इस एपिसोड में अगर आप लोगों ने नोटिस किया तो बेन की मदद करने के लिए ग्वेन जो है अपने मैजिक का यूज करना चाहती थी, जबकि केविन ग्वेन की इस बात से सहमत नहीं था और केविन चाहता था कि वो Azmuth की मदद ले। जैसा कि हमें इस एपिसोड में देखने को मिला कि केविन ही Azmuth को बुला के लेके आता है ताकि वो बेन की मदद कर सके। तो गाइस आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। और अगर आप लोग कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे क्लियर कर दूंगा। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो को देख पाए। तो मिलेंगे हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ये वाली वीडियोस देख सकते हो।